TikTok बैन होने के बाद भारत में एक से बढ़कर एक नए ऐप लॉन्च किए जा रहे हैं। अभी कुछ समय पहले ही इंस्टाग्राम में TikTok जैसा Feature लॉन्च किया गया, जिसका नाम रील्स है। वहीं अब Snapchat भी वैसा ही एक Feature हाल ही में लेकर आया है। आपको बता दें, Snapchat के इस Feature में लोग वर्टिकल स्क्रॉल के ज़रिए पब्लिक पोस्ट भी एक्सेस कर सकते हैं। ये दिखने में पूरी तरह TikTok की तरह लगता है। इस बारे में बताते हुए Snapchat ने ये स्पष्ट कर दिया है कि कंपनी इस तरह की Feature की टेस्टिंग कर रही है। आपको बता दें, Snapchat के कई Feature Facebook ने अपने अलग अलग ऐप में देख रखे हैं। इन फीचर्स को इंस्पायर्ड Feature कहा जाता है। Snapchat के एक प्रवक्ता ने टैग क्रंच से कहा कि हम हमेशा अपने मोबाइल फर्स्ट कम्युनिटी के लिए इमर्सिव और इंगेजिंग कंटेंट देने के लिए नए तरीकों को लेकर एक्सपेरिमेंट करते हैं। ये Feature प्राइवेट स्टोरीज़ नहीं बल्कि पब्लिक कंटेंट और स्टोरीज़ पर फोकस करता है। आपको बता दें कि इंस्टाग्राम ने short video app reels launch किया है। यूज़र्स को ये Feature बहुत पसंद आ रहा है। इस Feature में TikTok जैसी वीडियो बनाई जा सकती है और हाल ही में भारत में ये देखने को मिल रहा है कि जब से TikTok बैन हुआ है उसके बाद से भारतीय ऐप, खासकर कि वीडियो मेकिंग ऐप काफ़ी संख्या में सामने आ रहे हैं और जो एप्लीकेशंस पहले से मौजूद है जैसे कि इंस्टाग्राम, Snapchat, इनमें काफ़ी सारे बदलाव देखे जा रहे हैं और वीडियो मेकिंग ऐप में एक अजीब सी खींचतान मची हुई है खुद को ज़्यादा अच्छा साबित करने की।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.